नगरनिगम किस तरह से यहाँ पर मुस्तेदी से अपना काम शुरू कर दिया है और जिस तरह से त्योहार का समय चल रहा है ऐसे में सहर की साफसफाई तो की जा रही है लेकिन यहाँ पर विशेश तोर पर क्योंकि महिंदर सिंग धोनी का घर है तो जिस तरह से यहाँ पर तो ये एक बड़ी कारवाई नगर निगम के द्वारा आप कह सकते हैं और थाने को भी यह सुचना दी गई है कि नगर निगम के ऊपर से आदेश आया है कि यहां जितनी भी गारियां कबार बनकर लगी हुई है उसे हटा दिया जाए तो ये एक्स्कूसी तस्वीर आप देख रहे हैं महिंद्र सिंग धोनी के घर के समीब से जो नगर निगम के करमी है अधिकारी है उनके भी हम बादसीत करेंगे कि आखिर कब आदेश आया है कहां के आदेश आया है और कहां पर ले जाया जाएगा इन कबार बनी गारियों को तो ये तस्वीर है महिंद्र सिंग धोनी के घर के सामने का देख सकते हैं जो नगर निगम के अधिकारी है ये तस्वीर देखे महिंद्र सिंग धोनी का ये घर है और या वो घर है जब महिंद्र सिंग धोनी स्टार्ट बने थे और सबसे पहले यही पर जो भारतिये क्रिके इनके खिलारियों के साथ जो दूसरे देसों के खिलारी भी रांची पहुंचते थे उनका डीनर गूँखा करता था हजारों के भीर यहां लगते थे एक झलग पाने के लिए माही का, तो अब यह नजारा लांक फिलाल यहां नहीं होता है जो लोग रांची गोमने भी आतेते वो एक चल्फी जरूर यहां से लेते थे तो ये कारवाई नगर निगम की तरफ से शुरू की गई है और देख सकते हैं कि कवार को अब हटाने की परकरिया तेज कर दी गई है और खाने को भी शिकायत की गई है जितनी कारियां यहां पर कवार के रूप में लगाई गई है उसको हटा लिया जाए तो अब ये एक कारवाई नगर निगम के तरफ फुद से किया गया है जो कारियां विलाल इस साइड लगी हुई है उसको यहां से हटाए जा रहा है जो अधिकारी है उनसे ही हम जानते हैं जो आखिर क्या कुछ आदेस आया है और कहां ले जाये जा रहा है तर ये कहां से ये जो कवार गारियां है क्या हटाने के लिए आदेस आया है क्या है आप लोग नगर निगम से हैं देखे फिलाल कुछ ये बताने के लिए तयार नहीं है लेकिन जो सूचना मिली है उसमें जितनी गारियां या कवार बनी हुई है उसको हटाने की कवायत सुरू कर दी गई है क्योंकि ये भारतिय क्रिकेटर महिम सिंग धोनी का घर है और जो हाल के दिनों में घर की स्थिती ज करजर हुई है उसे दुरुस्त करने की भी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है तो अब ये पोसिष नगर निगम के द्वारा जो आखिर यहां से कवार को हटाया जाए फिलाल आप देख सकते हैं ये महेंद सिंग धोनी का घर है हलांकि फिलाल इस घर को अभी मेंटेनेंस की ज़रूरत है यहां महेंद सिंग का पूरा परिवार नहीं रहते हैं वो अब अपने फार्म हॉस में सिप्थ हो गए हैं तो ऐसे में यह हम उमीद कर सकते हैं कि अब यहां पर मरमत कारे भी शुरू किये कराये जाएंगे लेकिन जो अतिक्रमन कर लिए गए थे यानि सड़क के किनारे जो गारियां खरीकी गए थी जो कवार बन चुकी है उसे फिलहाल यहां से हटाये जा रहा है तो यह इस वक्त की बड़ी खबर हम एक्क्लूसिव तस्वीर दिखा रहे हैं राची के हर्मो इससे महेंद्र सिंग्धोनी के घर के सामने से